किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। जहां पर अगेती सरसों की बुवाई हुई थी वहां पर फसल में फूल निकलना शुरू हो चुके हैं। किसान भाइयों, सरसों में जब भी फूल निकलना शुरू होते हैं उस समय पर हमें कौन-कौन से कार्य करना चाहिए, कितनी सिंचाई करना चाहिए और कौन सा खाद देना चाहिए जिससे सरसों के पौधे में फ्लोरिंग अच्छे से हो, एक पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा शाखाओं पर फूल आए और सरसों की पैदावार ज़्यादा निकले। वीडियो को अंत तक देखिए। जो नए साथी हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को अधिक से अधिक किसानों तक शेयर करें। किसान भाइयों, यहाँ पर आप हमारा खेत देख पा रहे हैं जिसमें फूल निकलना शुरू हो चुके हैं। इस समय पर किसान भाइयों आप सरसों में एक हल्की सिंचाई कर सकते हैं, क्योंकि इस समय पर सभी पौधों पर एक साथ फूल नहीं निकलते हैं। ऐसे में इस समय पर पौधे को पानी और नमी दोनों की आवश्यकता होती है। इस समय पर अगर आप सिंचाई करेंगे तो पौधे में फ्लोरिंग अच्छी देखने को मिलेगी, पूरे खेत में फूलों की बहार आ जाएगी, यानी कि इसके बाद आपको पानी देने की आवश्यकता नहीं होगी। इस समय पर आप कोई भी खाद देना चाहते हैं तो आप यूरिया का प्रयोग कर सकते हैं। वैसे फ्लोरिंग के बाद पौधे को नाइट्रोजन की आवश्यकता नहीं होती है। अगर आपने पहले एक ही बार यूरिया दिया है तो इस समय पर खेत में जब फूल निकलना शुरू होते हैं, इस समय पर आप आखिरी यूरिया दे सकते हैं, जिससे भी पौधे में नाइट्रोजन की पूर्ति हो जाती है। पौधा भोजन तेजी से बनाता है, पौधे की बढ़वार काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है, जिससे भी पौधे में ब्रांचिंग अच्छी निकलती है, पौधे की ग्रोथ अच्छी होती है और फल फूलों का विकास बढ़िया देखने को मिलता है। किसान भाइयों, हम इस सरसों में पानी लगा रहे हैं, इसमें इक्का दुक्का फूल निकलने लगे हैं। किसान भाई अगर सरसों में इस समय पर पानी और यूरिया का प्रयोग करते हैं तो आगे चलकर काफ़ी बढ़िया रिजल्ट देखने को मिल सकता है, क्योंकि इस समय पर अगर आप यूरिया देंगे तो पौधा भोजन तेज़ी से बनाएगा। साथ ही इस समय पर पौधे में जो नई नई शाखाएं निकलती है उनका विकास बढ़िया होता है, पौधे में फुटाव बढ़ता है और आगे चलकर सरसों की पैदावार बढ़िया निकलती है। अगेती सरसों में फ्लोरिंग शुरू हो चुकी है, तो किसान भाई बिना किसी देरी के सरसों में ये काम कर सकते हैं, जिससे आपको फ़ायदा मिलेगा और सरसों की पैदावार ज़्यादा निकलेगी। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।